हेलो गाईज, कैसे हैं, आग करेली की सबजी करेलो को अच्छी तरह से साप कर लिया है कहीं बार दो लिया है, अगय काटने है गाईज, इस परकार से करेलो को उपर से छीलना है गायज देखियES इस परकार से चीलना है। देखिये कायज इन सभी करयलो को उपर से चील लिया, अब इन में कट लगाती है। गाईज इस परकार से इन में कट लगाकर इनकी अंदर से बीज निकालनी है। इस परकार से इनको बीज निकालकर अंदर से खाली कर लेना है। देखे गाईज सभी करेलों को कट लगाकर उनकी अंदर से बीजों को निकाल लिया है। गाज कुछ इस परकार से, बीजो को अलग कर लिया, गाज और इसके छिलके को अलग कर लिया है, गाज, देखे गाज इसमें छिलके में थोड़ा सा नमक रणा कर, इनका कड़वा पानी मिकालना, गाज नमक लगाने से, कड़वा पानी इनका अलग हो जाता है, थोड़ी देखिए गाइज इसका कड़वा पानी इस परकार से निकालना है देखिए गाइज इन करेलो में थोड़ा थोड़ा नमक लगाना है नमक लगाने से इनका कुछ कड़वा पन कमो जाएगा Hello guys, देखिए प्याज और लहसोन और मीरच इन सभी को काट लेना है प्याज को काटना और लहसोन और मीरच को कूटना है? प्याज को इस परकार से काटना है कर लगे के लिए गाईज हमने सभी प्याजों को इस प्रकार से काट लिया और अब कुंडी में गैसोन और मिरच को पूटते हैं थोड़ा नमक ढाल कर गाईज हमने मेरे चोरलोश उनको कूट लिया है गाईज गैस को कर लिया उन इस पे रखनी अब कढाई गरम हो जाएगी अब इसमें गरना है तेल गाईज कढाई गरम हो चुकिए अब इसमें डाना है तेल करेले को इसमें तेल में तर्णा है गाईज इस परकात से तेल में डाना है गाईज अमा रहे करेले तेल में फ्राई हो चुके अब इनको भार निकालते हैं कि गाईज इनको बाद निकाल लिया दल कर इसमें तेल में घेरना यह ऐगेज का पुर्वाला फुर्वाला चीलरा हुआ गाईज इसमें बीज भी गेरती है क्योंकि वीज हमारे कच्चे थे गाइज अब गेरनी है इसमें प्याज, क्योंकि प्याजबीन के साथ ही गाइओ जाएगे गाइज अब इसमें डालनी है हल्दी, गरम मशाला और कश्मेरी लाल मीरच गाइज इसमें गेरना ये थरी मीरच और लैसुन का पेस्ट गाइज हमारे मशाला बन कर त्यार हो गया हैUh- sheloo गाईज देखो ये परकार से में गाइज हमारे करेले बन कर त्यार हो चुकके है अभन बसुर्व करती है हमाईज गाइज अि विडियो अच्छि लगाए